अंतरजातीय विवाहों की संख्या में अब तेजी से वृद्धि देखने को मिल रही है और इसी कारण से ये जरूरी है कि इसके संबंध में सही जानकारी और सूचना सबको मिले। आइए जानते हैं कुछ जरूरी तथ्य इसी संबंध में। अंतरजातीय विवाह आखिर क्या है? जब दो लोग जो एक धर्म के तो हों, लेकिन उनकी जाति और समुदाय अलग हों, शादी करते हैं तो इसे अंतरजातीय विवाह कहा जाता है। आजकल अंतरजातीय विवाह या इंटरकास्ट मैरिज का प्रचलन शहरीकरण के चलते बढ़ रहा है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा युवा महिला और पुरुष जाति के बंधनों से परे अपनी व्यक्तिगत पसंद से शादी करना चाहते हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने भी इसे राष्ट्रहित में मानते हुए मान्यता दे दी है। शुरुआत कैसे हुई? जब आपको जाति से बाहर शादी के बारे में कोई दुविधा हो तो ज़रा एक बार इस बारे में सोचिए कि इस सिस्टम का उदय कहाँ से हुआ। लोगों का उनके व्यवसाय के आधार पर वर्गीकरण करने के लिए, ताकि हर व्यक्ति को उसका कार्य अच्छे से पता हो और अपेक्षाएं भी। आज के युग में जब लोग अपनी जाति के आधार पर व्यवसाय नहीं चुनते तो फिर जाति के आधार पर शादी भी क्यों? हल्की असमानता। किसी और जाति के व्यक्ति से शादी करना आपके लिए थोड़ी बहुत मुश्किलें जरूर खड़ी कर सकता है। जैसे कि संभव है कि आप पक्के शाकाहारी हों, जबकि दूसरा व्यक्ति मांस का शौकीन हो। ये बातें सुनने में छोटी लगती हैं, पर कई बार यह आगे चलकर रोड़ा बन जाती हैं। तो इनके बारे में शुरू में ही खुलकर चर्चा और आपसी समझदारी होना आवश्यक है। विरोध। साथ ही अपने परिवार और रिश्तेदारों के विरोध का सामना करने के लिए भी मानसिक रूप से तैयार रहना जरूरी है। उनकी इच्छाओं और उम्मीदों का अंदाज़ा लगाकर उनसे बात करके उन्हें समझने की कोशिश करनी चाहिए। गुस्से और नाराज़गी की बजाय तर्क और धैर्य से उन्हें समझाएं कि आपके हिसाब से आपका निर्णय क्यों सही है। किसी ऐसे व्यक्ति की मदद लें जो आपके फैसले का समर्थन करता हो। फायदे। शादी जैसी व्यक्तिगत चीज़ के संबंध में पैसे के बारे में बात करना थोड़ा अटपटा है, लेकिन लोगों को अंतर्जातीय विवाह के लिए प्रोत्साहित करने हेतु सरकार कई तरह की रोजगार संबंधी मदद भी मुहैया कराती है। उदाहरण स्वरूप, पश्चिम बंगाल सरकार अंतर्जातीय विवाह करने वाले जोड़ों को पचास हजार रुपये उपहार के रूप में देती है। तमिलनाडु में ऐसा करने वाले जोड़ों को सरकारी नौकरी में मदद मिलती है। तो दोस्तों, उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो फिर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी।